Hello everyone, welcome back to my channel class with Mansi. तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम पढ़ने वाले हैं मैप ऑफ मध्य प्रदेश। हमारा मध्य प्रदेश हमने बना लिया था, कल हमने देख लिए थे कि इसमें तिरेपन डिस्ट्रिक्ट बन चुके हैं और इसके अलावा इसके टेन डिविजन्स हैं। तो आज हम उन सबको मेमोरी टेक्निक्स के थ्रू याद करने वाले हैं। तो दोस्तों मैं जानती हूँ कि इसमें अक्सर लोगों को बहुत प्रॉब्लम आती है, तो आज मैं आपके लिए ये काम बहुत आसान कर दूँगी। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे सामने ये एमपी का मैप खुल चुका है। सबसे पहले मैं आपको इसकी एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि हमारा जो एमपी है उसमें दस संभाग हैं। संभाग को इंग्लिश में डिवीज़न कहा जाता है और बावन डिस्ट्रिक्ट्स यानी कि बावन ज़िले हैं जो एज ऑफ now है। अभी मऊगंज जो है वो रीवा से बनने वाला है फिफ्टींथ अगस्त को। अब सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम ये देख लेते हैं कि जो हमारा एमपी है वो कितने राज्यों यानी कितने स्टेट्स के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो देखिए सबसे पहले ये राजस्थान से अपनी बाउंड्री शेयर करता है, इसके बाद यहाँ गुजरात से, फिर महाराष्ट्र से, फिर छत्तीसगढ़ से और फिर उत्तर प्रदेश से। अब दोस्तों हम इसे कैसे याद रखेंगे, देखिए छत्तीसगढ़ तो हमारे एमपी से ही अलग हुआ तो डेफिनेटली वो जो अपनी सीमा है वो शेयर करेगा ही। इसके अलावा जो दोस्तों अभी हमने देखा था कल कि जब हमारा एमपी डिवाइड हुआ था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के बाद, तो कुछ स्टेट्स को हमने बॉम्बे स्टेट में मर्ज कर दिया था। तो मतलब महाराष्ट्र भी इसके आसपास ही है, तो हम महाराष्ट्र भी इसे याद रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों गुजरात जो है वो इसकी इमीडिएट बाउंड्री है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा ये राजस्थान और उत्तर प्रदेश, इसको आप याद रखिएगा। तो टोटल फाइव स्टेट्स के साथ हमारा एमपी बाउंड्री शेयर। अब हम शुरू करते हैं इसके डिविजन्स और डिस्ट्रिक्ट जानना। तो दोस्तों सबसे पहले हमने ये तो जान ही लिया कि यहाँ पर दस डिस्ट्रिक्ट दस डिविजन्स हैं। तो वो डिविजन्स हैं कौन कौन से, तो देखिए सबसे पहला जो डिवीज़न है दोस्तों ये ऊपर वाला है, ये आपको दिख रहा होगा, ये थोड़ा सा पिंकिश कलर में, जिसका नाम है चंबल डिवीज़न। चंबल डिवीज़न इसको कहा जाता है दोस्तों, ये हमारा फर्स्ट डिवीज़न है। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारा जो सेकंड डिवीज़न है दोस्तों वो ये है। ये आपको दिख रहा होगा जैसे कि एक पर्सन होता है और उसका फेस के बाद गला आता है, वैसा ही हमारे एमपी का ऊपर चंबल संभाग, उसके बाद जो नीचे है उसके ये है गला यानी कि ग्वालियर संभाग। इसको मैं ऐसे याद रखती हूँ कि ये क्या है, हमारे एमपी का गला है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, ग्वालियर संभाग कहते हैं। इसके बाद दोस्तों बीचों बीच हमारे एमपी की राजधानी क्या है, भोपाल, इसलिए जो सबसे मिड में जो हमारा एमपी का संभाग है उसका नाम है भोपाल संभाग। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं ये पांच डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाकर क्या बनता है, भोपाल संभाग। इसके अलावा दोस्तों ये जो है लास्ट में ये है होशंगाबाद संभाग। देखिए आप देख पा रहे हैं ये है होशंगाबाद संभाग। तो इसके साथ दोस्तों हमने ये पहले लाइन से याद कर लिए कि सबसे पहला चंबल संभाग है, दूसरा ग्वालियर संभाग है, तीसरा बीचों बीच भोपाल संभाग है और लास्ट में हमारी माँ नर्मदा बहती हैं और वो कहाँ से बहती हैं, होशंगाबाद से, तो होशंगाबाद संभाग है।
तो दोस्तों इसी के साथ हमें चार संभाग याद हो चुके हैं। अब हम आगे चलते हैं अपने राइट हैंड साइड। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये लास्ट कॉर्नर वाला देख लेते हैं, ईस्टर्न मोस्ट। तो अगर हम ये देखें तो दोस्तों ये जो चार जिले हैं ये मिलके बनाते हैं रीवा संभाग। सबसे जो ईस्टर्न मोस्ट हमारा डिवीजन है वो कौन सा है दोस्तों? रीवा डिवीजन। इसके बाद आपको जो ये दिख रहा है ये वाला पूरा ऑरेंज बॉर्डर में ये सारा जो है दोस्तों ये सागर संभाग है। इसको आप याद रखिएगा कि सागर यहाँ पर है। इसके बाद दोस्तों ये छोटा सा सिर्फ तीन डिस्ट्रिक्ट से मिलकर जो बना है इसका नाम है शहडोल डिवीजन। दोस्तों ये हमारा न्यूएस्ट डिवीजन है, मैंने आपको कल बताया था शहडोल डिवीजन। इसके अलावा दोस्तों ये जो बड़ा सा बचा है ये पूरा जबलपुर डिवीजन है, ये सबसे बड़ा डिवीजन है दोस्तों, कौन सा? जबलपुर डिवीजन। तो अब हम इसके साथ कितने कंप्लीट कर चुके हैं? चंबल, ग्वालियर, भोपाल, होशंगाबाद, इसके बाद रीवा, सागर, शहडोल और जबलपुर। हम कंप्लीट कर चुके हैं एट डिवीजन्स। अब दोस्तों सिर्फ दो डिवीजन बचे हैं हमारे। एक तो ये है ऊपर महाकाल की नगरी यानी कि उज्जैन डिवीजन। दोस्तों ये जो है ये कौन सा डिवीजन है? उज्जैन डिवीजन। और लास्ट में हमारा बचता है एक इंदौर डिवीजन जो हमारी कमर्शियल कैपिटल है। तो दोस्तों कौन सा डिवीजन है ये? इंदौर डिवीजन। तो इसी के साथ हमारे पूरे दस डिवीजन्स कंप्लीट हो चुके हैं। एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। ये जो ऊपर वाला है ये चंबल डिवीजन है दोस्तों। सेकेंड ये गला यानी कि ग्वालियर डिवीजन है, बीचों बीच इसके ये भोपाल डिवीजन है। इसके बाद नीचे चरणों में गंगा नर्मदा बहती है तो ये होशंगाबाद डिवीजन है। इसके बाद दोस्तों ये रीवा डिवीजन है। इसके अलावा रीवा के बाजू में यहाँ सागर डिवीजन है, ये शहडोल डिवीजन है और ये है हमारा जबलपुर डिवीजन। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर है उज्जैन महाकाल की नगरी तो उज्जैन डिवीजन है और उज्जैन के जस्ट नीचे ये इंदौर डिवीजन है। I hope दोस्तों आपको ये दस के दस डिवीजन का नाम याद हो गया हो। अब हम चलते हैं ट्रिक्स से इन सबके जिले याद करने। तो देखिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं चंबल डिवीजन से। तो ये जैसे कि आप चंबल डिवीजन देख रहे हैं इसमें टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं दोस्तों? तीन डिस्ट्रिक्ट। अब हम इसे कैसे याद रखेंगे? देखिए पहले हम पढ़ लेते हैं। एक है श्योपुर, एक है मुरैना, एक है भिंड। तो देखिए श्योपुर हम ये मान रहे हैं कि एक she, she यानी कि फीमेल, she जो है वो मोरनी है, मुरैना मतलब मोरनी। तो शी नाम, शी एक मोरनी है जिसको भीड़ में जाना नहीं पसंद दोस्तों। तो शी मोरनी को भीड़ में जाना नहीं पसंद, तो इसलिए क्या हो जाएगा? श्योपुर, मुरैना और भिंड। इससे हमें फर्स्ट वाला संभाग याद हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अब हम चलते हैं सेकंड संभाग के ऊपर जो कि है ग्वालियर संभाग। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ग्वालियर एक जगह है, गले में ग्वालियर आ जाता है। अब ग्वालियर में मेरी दादी का घर है, इसको हम याद रखेंगे कि ग्वालियर में दादी का घर है, तो दादी से क्या हो जाएगा दोस्तों? दतिया। तो ग्वालियर में दादी का घर है और जहाँ पर है एक शिव जी का मंदिर, तो ये बन गया दोस्तों शिवपुरी। इसके बाद वहाँ पर है अशोक, अशोक का पेड़, आपको पता होगा अशोक का वृक्ष होता है, तो अशोक का पेड़ है, इसलिए क्या बन गया ये अशोक नगर। तो जहाँ पर शिव के शिव जी के मंदिर में जाकर अशोक नगर के पेड़ पर मैं वहाँ पर पूजा करके अपने सौ गुना या कितने भी गुना, बस हमें अपने पाप धुलवाने हैं या हमें अपने आप को कितने भी गुना कष्टों से मुक्त कराना है। तो ये हो गया गुना। ग्वालियर में हमारी दादी का घर है जहाँ पर शिव जी का मंदिर है और अशोक के पेड़ के पास मैंने अपने हज़ारों गुना पाप माफ़ करवा लिए। तो दोस्तों ये दो संभाग हमारे हो चुके हैं। अब हम चलते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट संभाग की तरफ जिसका नाम है भोपाल संभाग। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो ये भोपाल संभाग है इसमें ये राजगढ़ भी आता है। तो दोस्तों देखिए ये पांच डिस्ट्रिक्ट से मिलकर ये बनता है। तो देखिए सबसे पहले हम ये याद रखेंगे कि भोपाल जो है वो बिल्कुल एकदम एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है हमारे एमपी की। तो वहाँ पर जो राज करते हैं वो राजा हैं, ठीक है। तो ये हो गया राजगढ़। तो राजा जी जो हैं वो भोपाल में राज करते हैं और वो क्या करते हैं, वो भोपाल से भोपाल से सबको अपनी राय देते हैं। और किस चीज़ की राय देते हैं दोस्तों, कि कैसी विधि चलेगी पूरे भोपाल में। आपको ये पूरा याद रखना है कि भोपाल में हमारे राजा जी रहते हैं जो भोपाल से, से मतलब सीहोर, राय देते हैं मतलब रायसेन, और क्या राय देते हैं कि किस विधि से यहाँ पर काम होगा, तो विदिशा हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट डिवीजन है दोस्तों वो है होशंगाबाद डिवीजन। तो होशंगाबाद डिवीजन को हम कैसे याद रखेंगे, देखिए होश में रहो हरदम बेटू, तो होश में रहो मतलब होशंगाबाद, हरदम मतलब हरदा और बेटू मतलब बैतूल। दोस्तों I hope आपको ये चारों डिवीजन याद हो गए होंगे। अब हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो जैसा कि हमारा नेक्स्ट संभाग है ये रीवा संभाग। तो दोस्तों इसमें चार डिस्ट्रिक्ट आते हैं टोटल। देखिए रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, ठीक है। तो रीवा एक लड़की है, ये जो रीवा है ये बहुत ही सीधी साधी है, तो सीधी और जो सत्संग करती है। तो दोस्तों देखिए रीवा जो है वो एक सीधी लड़की है, तो रीवा और सीधी तो आप ऐसे याद रखेंगे। और जो सत और संग करती है, तो सत से आप याद रखेंगे सतना और संग मतलब सिंगरौली, तो आपको ऐसे याद हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं शहडोल संभाग की तरफ। तो देखिए ये शहडोल संभाग को जब आप पढ़ेंगे तो एक है शहडोल, एक है उमरिया और एक है अनूपपुर। तो अगर आप इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो ये बन जाएगा U S A, U for Umaria, S for Shahdol and A for Anuppur. तो यू एस ए बन जाएगा शहडोल डिवीजन। यू एस ए आप जानते होंगे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का शॉर्ट फॉर्म है। इसी तरीके से दोस्तों अब हम पहले चलते हैं ये सागर डिवीज़न की तरफ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो सागर डिवीज़न है इसमें क्या है दोस्तों कि आपको एक स्टोरी याद रखनी है। देखिए कि एक व्यक्ति है जो पन्ने पर, कहाँ से शुरू हो रहा है ये सागर संभाग, कि एक व्यक्ति है जो पन्ने पर किसी के मोह में क्या करता है, सागर उड़ेल देता है। मतलब क्या करता है, कोई एक व्यक्ति है जो एक पन्ने में, एक उसके पास कागज़ है, पन्ने में वो क्या करता है, किसी के मोह में आकर पूरा अपना सागर उड़ेल देता है, यानी बहुत कुछ लिख देता है, पूरा सागर उसमें बहा देता है।
अब क्या होता है, वो पन्ना जो है वो उड़कर किसी की छत पे पहुंच जाता है। तो ये क्या बन जाएगा दोस्तों, छतरपुर। तो ये क्या हो गया, सागर से वो कहाँ पहुंच गया, किसी की छत पे। अब वो छत किसकी थी दोस्तों, वो टीका की छत छत थी। किसकी, टीका, इसलिए क्या बन गया, टीकमगढ़। तो इसके बाद दोस्तों क्या होगा कि वो टीका जो है वो वहाँ से आवाज़ लगा रहा है छत से कि नो वरीज भाई, तेरा पन्ना मेरे पास सेव है, नो वरीज। नो वरीज मतलब niwari, niwari को हम नो वरीज याद रख सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये सागर डिवीजन भी कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट और सबसे बड़े डिवीजन की तरफ, जिसका नाम है जबलपुर डिवीजन। तो देखिए दोस्तों, इसको आपको कैसे याद रखना है कि जबलपुर, जबलपुर में आपको पता है वैसे हाई कोर्ट भी है, तो ये तो आपको याद ही होगा। तो जबलपुर मतलब जब भी, ठीक है, तो जबलपुर से आप जब भी याद रखेंगे। तो जब भी हमारी नी में कट लगता है, यानी कि कटनी, ठीक है, तो जब भी हमारी नी में कट लगता है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, नर्स के पास भागते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, नरसिंहपुर। आपको दिख रहा है, जब भी हमारी नी में कट लगता है तो हम नर्स के पास जो है वो भागते हैं। तो नर्स जो है वो चंद मिनटों में हमारा इलाज कर देती है। तो छिंदवाड़ा, छिंद से मिनटों में, यानी चंद से मिनटों में हमारा जो है इलाज कर देती है। इसके बाद वो क्या करती है, सिवनी, वो सिवनी करके एक सॉन्ग आती है, सियोनी। इसके बाद लेकिन हमको वो गाना पसंद नहीं आता है, तो हम तो नए ज़माने के लोग हैं, तो हम कौन सा गाना गाते हैं दोस्तों, बाला, बाला वाला गाना गाते हैं। तो वो हो जाता है बालाघाट। तो वो नर्स हमसे कहती है कि ठीक है, तुम भले ही बालाघाट वाला गाना गाओ, लेकिन तुम मन लगा के गाओ, इसलिए क्या हो जाएगा ये मंडला, और दिन भर गाओ, तो ये क्या हो जाएगा, डिंडोरी। तो दोस्तों मन लगा कर गाओ और दिन भर गाओ, तो मंडला और डिंडोरी। I hope आपको ये पूरी स्टोरी समझ में आई होगी कि जब भी हमें नी में कट लगता है तो हम नर्स के पास जाते हैं और नर्स हमें चंद मिनटों में ठीक कर देती है। और वो एक गाना गाती है पुराने ज़माने का, सिवनी, तो हमें वो पसंद नहीं आता है तो हम गाते हैं बाला। तो वो नर्स बोलती है कि मन लगा कर गाओ लेकिन दिन भर गाओ। I hope आपको ये पूरा समझ आया होगा। अब हम चलते हैं अपने लेफ्ट हैंड साइड, हमारे सिर्फ दो ही डिविजन्स बचे हैं। सबसे पहला है ये दोस्तों उज्जैन संभाग। अब देखिए उज्जैन, जैसा कि आपको पता है किसकी नगरी है, महाकाल की नगरी है। तो सबसे पहले हमने क्या किया दोस्तों, महाकाल की नगरी में जाने के लिए हम कोई ना कोई मन्नत रख के जाते, तो हमने क्या किया, सबसे पहले हमने नीम खाई। सबसे पहले हमने क्या किया दोस्तों, नीम खाई, तो नीम से आ जाएगा नीमच। इसके बाद हमने एक मन्नत मांगी, मन्नत मतलब मन से, मन से एक मन्नत मांगी, तो बन गया मंदसौर। और फिर रतलाम की गलियों से होते हुए हम पहुंच गए बाबा महाकाल की नगरी में, यानी कि उज्जैन में। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद हमने क्या किया, वहाँ पर जाकर एक अगरबत्ती जलाई, मतलब आगर मालवा अगरबत्ती जलाई। हम वहाँ जाएंगे तो अगरबत्ती तो लगाएंगे ना भगवान जी को। फिर क्या हुआ, हमने उनसे कहा कि महाकाल बाबा, मैं चाहता हूँ कि मैं शाहजहाँ की तरह, जैसा वो शाहजहाँ था उसकी तरह, देवों की तरह वास करूँ। मैंने ये मन्नत मांगी है कि मैं शाहजहाँ की तरह देवों की जैसे वास करूं, तो आप मुझे ये आशीर्वाद दीजिए। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा पूरा उज्जैन डिवीज़न हमें याद हो जाएगा। इसके बाद अब हमारा लास्ट डिवीज़न बचता है दोस्तों, जिसका नाम है इंदौर डिवीज़न। तो जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये हमारा इंदौर डिवीज़न है।
इंदौर डिवीजन में कैसे याद रखना है हमको, हमारी एक बुआ रहती है जिसका नाम क्या है दोस्तों, झाबुआ। देखिए ग्वालियर में हमारी दादी रहती थी, लेकिन इंदौर में कौन रहता है, हमारी बुआ रहती है। तो झाबुआ जो क्या करती है दोस्तों, अली को मानती है, इसलिए क्या हो जाएगा, अली राजपुर। तो झाबुआ किसको मानती है, अलीराजपुर को। और जो क्या बोलती है, जो बोलती है धार पैदा मत करो, सारे बच्चों धार मत पैदा करो, किसके बीच में, कभी कभी भी किसी को भी खंड खंड में नहीं बंटना चाहिए और ना ही आपको एक दूसरे के बीच में धार पैदा करनी चाहिए। जैसे कि वो हिंदू, हम हमेशा मानते हैं कि हमारी बुआ हिंदू है, लेकिन वो मानती है अली को है, तो वो बोलती हैं कि ऐसी धारा बहाओ या फिर ऐसा करो कि लोग खंड खंड में ना बटें, आपस में सब मिलजुल कर सबको बढ़ावा देना चाहती हैं वो, इसलिए क्या हो जाएगा दोस्तों, बड़वानी। और इंदौर डिवीज़न तो है ही, और बुराइयों से दूर रहो तो ये हो जाएगा बुरहानपुर। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये इंदौर डिवीज़न भी कंप्लीट होता है, जिसमें हम एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं कि देखिए हमारी एक बुआ रहती हैं झाबुआ, जो अली को मानती हैं हिंदू होने के बाद भी, तो वो बोलती हैं कि ये धार ऐसी बहाओ जिससे क्या हो कि हम खंड खंड में ना बटें और इसको ऐसे बढ़ावा दो कि बुराइयाँ बिल्कुल भी मत करो। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये पूरा एमपी का मैप कंप्लीट हो चुका है। और अभी जो अपकमिंग डिस्ट्रिक्ट है वो है fifty third Mauganj. I hope आपको ये भी पता होगा, मैंने कल बता ही दिया था। और दोस्तों अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.